Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello everyone, मैं मोहित Mahendras आपका Reasoning मेंटर। जैसा कि हम लेकर के आए हैं All India Speed Test का डिस्कशन और Speed Test आपका 42 है। सारे विद्यार्थी जो आज हमारे साथ पहली बार जुड़ रहे हैं, जो पहले से जुड़े हुए हैं, उन सभी से हमारा ये है कि आप रेगुलर Speed Test Discussion जरूर देखें, क्योंकि ये हमारी परीक्षा की तैयारी का रामबाण है। हम mock test पेपर लगाते हैं, Speed Test लगाते हैं, लेकिन कुछ गलतियां उसमें होती हैं जिनको हम समझ नहीं पाते हैं, कहाँ से सीखें, कैसे करें। तो इसीलिए हम आपके लिए Speed Test Discussion लेके आए हैं, आप लोगों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। आइए चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन को। ये पहला प्रश्न आपको दिया है जो कि कोडेड ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है। इंफॉर्मेशन दी गई, इंफॉर्मेशन के बाद ये आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है। कैसे करते हैं इस क्वेश्चन को, आइए मैं बताता हूँ। <clears throat> प्लस का सिंबल दिया है, प्लस का मतलब होता है ए फादर है बी का, मतलब आर फादर है किसका, एस का, आर फादर हो गया इसका। उसके बाद है मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का जो साइन है वो आपको बताता है ए ब्रदर है बी का, ठीक है, ए ब्रदर है बी का, मतलब यहाँ पे एस ब्रदर किसका हो जाएगा, टी का, एस ब्रदर टी का। माइनस यहाँ पे दिया है, माइनस का मतलब है ए सिस्टर है बी की, तो टी सिस्टर किसकी हो जाएगी, यू की हो जाएगी। अब आपसे पूछा क्या जा रहा है, आपसे पूछा जा रहा है how is S related to U, S कैसे संबंधित है यू से। तो आप देखेंगे ये आपस में सिबलिंग्स हैं। ये आपको जो दिया गया है एस रिलेटेड टू you, ये आपके साथ, एक मिनट में देख लूँ यहाँ पे, आर प्लस एस है, प्लस का मतलब था ए फादर है यानी आर फादर एस का, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का साइन दिया था ए ब्रदर है बी का, यानी एस ब्रदर है टी का, एस ब्रदर है आपका टी का। इसके बाद <clears throat> टी माइनस we लिखा हुआ था, यहाँ पे ए सिस्टर है बी की, यानी टी सिस्टर है यू की। आगे भी है we divisible you, तो ए डॉटर है बी की, ए डॉटर है वी की, ये यहाँ पे आपको वी का साइन लगाना है। यहाँ तक हमने वी का साइन, डिविजिबल का मतलब है आपको ए डॉटर है वी की, यानी कि we daughter है यू की, ऐसे। तो ये आपस में क्या बन जाएंगे, पति पत्नी। अब आपसे पूछा है कि how is S related to S, कैसे संबंधित यू से, तो यू का क्या है, बेटा हो जाएगा, सन हो जाएगा, ए वाला विकल्प आपका सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न। <clears throat> Four letter cluster have been given, out of which three are alike in some manner while one is different. Select the odd letter cluster. चार अक्षर समूह दिए गए जिनमें से तीन किसी तरीके से एक जैसे हैं जबकि एक अलग है, विषम अक्षर का चयन करें। देखिए यहाँ पे क्या डिफरेंट है, आपको दिया है एस डब्ल्यू आई के, ठीक, ये एक वावेल हमें दिख रहा है वी आई एन ई, दो वावेल दिख रहे हैं हमको, एन ओ एच ए, दो वावेल दिख रहे हैं आपको, L A L M, L A L M, ठीक है, सॉरी आई है ना कि एल है, आई दिया है। यहां पर भी दो वावेल है, तो पहला वाला डिफरेंट हो गया, बाकी सब में दो दो वावेल दिखाई पड़ रहे हैं और पहले वाले में सिर्फ एक वावेल है, तो यही हमारा यहाँ पे डिफरेंट हो जाएगा, पहला वाला सही हो जाएगा, <clears throat> बाकी तीनों से ये अलग हो जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी दिया है, four number pairs have been given out of which three are alike in some manner and one is different, select the number pair that is different. चार संख्या जोड़े दिए गए जिनमें से तीन की तरह समान और एक अलग है, उस संख्या उनका चयन करें। देखते हैं इसमें क्या डिफरेंट लग रहा है। सोलह, ओके, सोलह और आठ, इनको जोड़ने पे आपको मिल जाएगा चौबीस। छत्तीस प्लस दो, इनको जोड़ने पे क्या मिल जाएगा अड़तीस। चौदह और आठ, इनको जोड़ने पे मिल जाएगा बाईस। अट्ठाईस प्लस पाँच, इनको जोड़ने पे मिल जाएगा तैंतीस। ये है आपका डिफरेंट, अट्ठाईस प्लस पाँच तैंतीस, ये है आपका डिफरेंट ऑप्शन। इसका मतलब डी वाला विकल्प हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। बाकी सबको जोड़ने पे जो संख्या आ रही है वो सम आ रही है, दोनों संख्याओं को ऐड करने पे सम मिल रहा है, बट लास्ट वाली डिजिट को ऐड करने पे क्या आ रहा है, ऑड नंबर आ रहा है, इसलिए थर्टी थ्री आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, <clears throat> आपको कोड दिया गया है ब्रदर, ये आपको कोड दिया how will aviation is coded in that language. ठीक, बड़ा अच्छा सा क्वेश्चन है, देख पा रहे हैं आप लॉजिक क्या चल रहा है। हम्म देखिए मैं आपको लॉजिक बता दूं फिर आप क्वेश्चन को अच्छे से कर पाएंगे। Two nine five one two eight five nine, देखिए बी की वैल्यू टू है, ई की फाइव है, ए की वन है, एच की एट है, ई की फाइव है। बाकी जो आपको दिखाई पड़ रहा है वो प्लेस वैल्यू का सम जैसे अट्ठारह है तो इसको आठ एक नौ कर दिया है। हम्म ये ट्वेंटी है, टू प्लस जीरो तो टू ही हो गया है, ये भी अट्ठारह है तो आठ एक नौ हो गया है। इस तरीके से क्या किया है, अगर प्लेस वैल्यू सिंगल है तो सिंगल रख दिया है और अगर डबल है तो उसको सिंगल में कन्वर्ट कर लिया है। तो हमें यहाँ पर एविएशन का कोड बताना है।
एविएशन का कोड आपको बताना है। ये वन हो जाएगा आपका। वी की प्लेस वैल्यू ट्वेंटी टू है तो ये टू प्लस टू आप क्या कर लोगे, फोर कर लोगे। आई की नाइन है, ए की वन है, टी का टू ज़ीरो है यानी टू कर देंगे, आई की नाइन है, वन प्लस फाइव सिक्स हो जाएगा, वन प्लस फोर आपका फाइव हो जाएगा, तो one four nine one two nine six five हो जाएगा। सही आंसर जो हम लोग यहाँ पर देंगे one four one nine two nine six five, A वाला विकल्प आपका सही हो जाएगा। ठीक है, ए वाला विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। आइए देखते हैं, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। A group of three friends K L M are sitting in a cafe, the average age is twenty four years. Another friend N joined the group and the new average age of the group become 23 years. If another friend R whose age is 2 years more than that of N replace K, then the average age L M N R become 22.5 years. What is the age of K? बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, आप इसको अच्छे से समझिए। जैसे <clears throat> के एल एम एक समूह में है, इनकी औसत आयु 24 साल है, तो इसका मतलब अगर हम बात करें के एल एम, तीन लोगों की बात करें के एल एम, तो इनका जो आयु का योग होगा वो कितना हो जाएगा, चौबीस तिया बहत्तर, सेवेंटी टू हो जाएगा, हो जाएगा। उसके बाद उसमें ज्वाइन कौन करता है, एन ज्वाइन कर लेता है, तो तेईस साल हो जाता है। यानी अगर के एल एम एन इनकी बात करी जाए तो तेईस और चार, चार तिया बारह, चार दुनिया आठ एक नौ, बानबे, ये हो जाएगा नाइन्टी टू। अब इसमें अगर एन की एज निकालनी है तो ये के एल एम का है और ये के एल एम एन का है, तो 92 से 72 जाएगा तो सीधे जो एन की एज है वो कितने साल आ जाएगी, 20 साल आ जाएगी। ठीक, एन की एज कितने जाएगी, 20 साल हो जाएगी। और यहाँ पे कह रहा है कि whose age is two years more than that of N, किसकी, आर की एज, आर की एज दो साल ज़्यादा है किससे, एन से, तो इसका मतलब जो आर की एज हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, टू प्लस ट्वेंटी बराबर बाईस साल। ठीक है, ये हमारे किसकी हो जाएगी, आर की एज हो जाएगी। अब आगे देखिए क्या कहता है, L M N R, L M R इनका कितना है, तो टू पॉइंट टू पॉइंट फाइव है, तो एल एम एन आर का टोटल निकालेंगे आप, एल एम एन आर तो twenty two point five into four कितना हो जाएगा हमारा, नाइन साढ़े बाईस चौका साढ़े बाईस पच्चीस, साढ़े बाईस यानी नब्बे आएगा आपका, नब्बे आएगा, ठीक है। तो ये आपका एल एम एन आर का नब्बे आ गया है, एल एम एन आर का कितना आ गया, नब्बे आ गया है। अच्छा अब देखिए ये नब्बे है और के एल एम का कितना है, sorry L M N R का आपको मिल गया नब्बे और एल एम एन आर का हो गया है, एल एम एन का कितना था, एल एम एन का, एल एम एन का अगर हम देखें, क्योंकि हमें के की एज निकालनी है और यहाँ पे एल एम एन आर की एज हमको दी गई है नब्बे साल, तो एल एम एन आर की एज नब्बे साल हो जाएगी। तो यहाँ पर एल एम एन की बात अगर हम करें तो नब्बे माइनस आर निकाल दें, आर बाईस साल है, कितना हो जाएगा अड़सठ साल, अड़सठ साल एल एम एन की एज हो जाएगी, क्योंकि आर की एज इसमें हमने निकाला कितना बचा अड़सठ साल, ठीक। हमसे पूछी किसकी एज गई है, के की एज पूछी जा रही है, तो जब के की एज पूछी जा रही है तो के एल एम एन बहत्तर साल है और एल एम एन कितना है अड़सठ साल है, और के एल एम एन आपका बानवे साल है, एल एम एन कितना है अड़सठ साल है। एल एम एन इसमें से निकाल दे तो के मिल जाएगा, यानी बानबे से अड़सठ घटा दीजिए, कितना बचेगा आपका चौबीस साल आ जाएगा। डी वाला जो विकल्प है ये आपका सही विकल्प हो जाएगा, डी वाला जो विकल्प है ये आपका यहाँ पे करेक्ट विकल्प हो जाएगा। अगला question, select the cube that can be form by folding the given sheet and folded box along the lines. उस घन का चयन करें जो दी गई सीट को रेखाओं के साथ मोड़कर बनाया जा सकता है। इसका तरीका है, पहले आप ये देखें कि कौन सी चीज़ यहाँ पर अपोजिट होती है और वो अपोजिट चीज़ एक साथ हमें दिखाई नहीं देनी चाहिए, अल्टरनेट अपोजिट, जैसे ये वाला जो है यहाँ पर होगा अपोजिट, फिर ये आपका हो जाएगा अपोजिट, लास्ट में ये दोनों जो हैं वो आपस में हो जाएंगे अपोजिट। अब हमें यहाँ पर बॉक्स में जाना है और ये देखना कि कौन सी चीज़ यहाँ पर आपके सामने नहीं आ रही है अपोजिट में। जैसे आर क्यू हैश है, आप देखेंगे क्यू का अपोजिट हैश है, ए वाला विकल्प हम लोग कैंसिल कर देंगे। वहां पर R at the rate star है, तो at the rate sorry R और स्टार आपस में होंगे अपोजिट, इनको भी आप कैंसिल कर देंगे। यहाँ पर आर एक्स क्यू है, आर का अपोजिट एक्स नहीं है, क्यू का अपोजिट हैश नहीं है और एक्स का अपोजिट एट द रेट नहीं, तो सी वाला जो विकल्प है वो हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, अब पहले तो हमें अपोजिट निकालना और ये ध्यान देना कि अपोजिट चीजें एक साथ नहीं दिखनी चाहिए। अगला क्वेश्चन, यहाँ पे आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित प्रश्न चिन्ह पे क्या आएगा, श्रृंखला में क्या आएगा, तो देख लीजिए आप इसको। डी चार।
चार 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 आठ यानी प्लस चार हो रहा है, आठ चार बारह प्लस चार हो रहा है, बारह चार सोलह प्लस चार हो रहा है, सोलह चार बीस यानी कि बीच में टी आना चाहिए। तो सारे ऑप्शन में टी दिया हुआ है, कोई फर्क नहीं पड़ता। इसके बाद देखिए क्यू का नंबर होता है सत्रह और ये है चौदह यानी माइनस तीन हो रहा है, चौदह ग्यारह माइनस तीन हो रहा है, ग्यारह आठ माइनस तीन हो रहा है, माइनस तीन करना है, आठ में से आपका तीन जाएगा, पाँच बचेगा, पाँच का मतलब ई आएगा, ये वाला ई टी, ई टी का मतलब है ए बी ऑप्शन कैंसिल और सी वाला ऑप्शन आपका सही हो गया। ई टी ऑप्शन में है, आगे डी वाला आपका आ ही जाएगा। ठीक है, चलो अगला प्रश्न। Select the option that related third number in the same way as the second number is related to the first number and the sixth number related to the fifth number. उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे नंबर से उसी प्रकार संबंध, जैसे दूसरा नंबर पहले नंबर संबंध, छठा नंबर पांचवें से। आइए देखते हैं क्या है लॉजिक। अठहत्तर का एक सौ सत्तर से क्या है, ये सेवेंटी एट हो जाएगा, इसमें सेवेंटी एट डिवाइड बाई टू कर दिया जाए तो अठहत्तर और उनतालीस, नौ आठ सत्रह और सात तीन दस ग्यारह, एक सौ सत्रह हो जाएगा। ऐसे नब्बे का भी कर लीजिए आप, नब्बे प्लस नब्बे बटा दो तो ये नब्बे हो जाएगा, नब्बे बटा दो का मतलब पैंतालीस हो जाएगा, ये मिला के आप कर लोगे एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस का मतलब डी वाला विकल्प आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, डी वाला विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, select the option that is related third word in the same way as the second word related the first way. ठीक है, क्रॉप फार्मर, फसल किसान, तो भोजन फिर कौन करेगा, फसल किसान बनाता है, यानी फसल को किसान बनाता है, तो भोजन कौन बनाएगा, शेफ बनाएगा, भोजन को शेफ बनाएगा, रसोइया आपका सही आंसर हो जाएगा। शेफ का मतलब जो खाना बनाता है। ठीक है, which of the following option next exact mirror image of the given figure. यहाँ पे हमें मिरर इमेज बतानी है और मिरर आपका रखा कहाँ है, दाईं ओर रखा गया है, मिरर आपका यहाँ पे दाईं ओर रखा गया है। तो इस क्वेश्चन को जब आप करेंगे तो सीधी सी बात आप ये ध्यान रखेंगे, जो चीज़ मिरर के पास है वो मिरर के पास बननी चाहिए और जो दूर है वो दूर बनना चाहिए। ठीक, तो जैसे मिरर के पास में ये है तो ये पहले बनेगा आपका, ठीक, पहले बनेगा मतलब सारे में पहले ही बना हुआ है। अच्छा, दूसरी चीज़ आपको फिर ये ध्यान देना है कि ये जो आपका डार्क का है कलर, ये वाला कलर का हिस्सा इधर आना चाहिए, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी, यहाँ वाला गलत हो जाएगा डी वाला, और सी में भी सही दिया हुआ है। ठीक, उसके बाद एरो की जो लाइनें हैं वो आपके मिरर के पास होनी चाहिए, तो वो सी वाला विकल्प कैंसिल हो जाएगा, डी पहले ही कैंसिल कर दिया था हमने। ठीक, अच्छा, अब इसके बाद क्या हमें देखना है, इसके बाद हमारे पास बचता है बी और ए। बी और ए में हमारे साथ जो डिफरेंस दिखाई पड़ रहा है वो क्या अंतर इन दोनों में, ये आपकी तीन लाइनें दी हैं, ये ये आपकी बड़ी माइन्यूट लाइन यहाँ पर दी है। ठीक है, यहाँ पे जो लाइन दी है ये वाला अंतर है, इसलिए ए वाला विकल्प आपका सही हो जाएगा। बड़ा माइन्यूट है, आपको शायद दिख भी ना पा रहा हूँ। Which of the following set best represented by the given Venn diagram, <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सा सेट इसको दर्शाएगा? तो बड़ा अच्छा है, यहाँ पर house, window, tenant, paragraph, sentence, pen, week, month, year, truck, ships, transport. तो सबसे सही ऑप्शन यहाँ पे सी वाला लगेगा। सी वाले में आपको सही दिया है वीक, मंथ, ईयर। इसको हम लोग क्या कर दें, ईयर कर देते हैं बाहर वाले को, सबसे बड़ा होता है। इसके अंदर वाले को क्या कर देते हैं, मंथ कर देते हैं, मंथ कर देते हैं। और फिर इसके बाद जो है आपका अंदर क्या हो जाएगा, वीक हो जाएगा, वीक्स हो जाएगा आपका। इस तरह से सी वाला जो विकल्प है वो आपका करेक्ट है, वो आपका बेहतर है। Select the combination of letter that when sequentially placed in the blank of even given series will complete the series. अक्षरों के संयोजन का चयन करें जिन्हें दी गई श्रृंखला के रिक्त स्थानों में क्रमिक रूप से रखने पर श्रृंखला पूरी हो जाएगी। ठीक है, देखिए आइए यहाँ पर क्या रखा जाए जिससे ये श्रृंखला पूरी हो जाए। जैसे शुरुआत में आपको टी टी दिया गया है, हम्म, अगर हम टी रख देते हैं यहाँ पर, यहाँ पर अगर टी रख देते हैं तो T U V W, T U V W, फिर यहाँ पे टी बन जाएगा आपका, ठीक, T U V W U V T. उसके बाद है W V T U V W, फिर हम यहाँ पे अगर टी कर देते हैं तो T U V W U V T, फिर देखो ऐसे बन जाएगा T U V W U V T, है ना। और यहाँ पे फिर एक बार हो जाएगा W E W W V T U W. पहला ही वाला विकल्प बढ़िया लग रहा है, ए वाले विकल्प में ही बात आपकी सेट हो गई। ठीक है, ए वाला विकल्प आपका अच्छा लग रहा है, आंसर सही है। नेक्स्ट सेम क्वेश्चन यहाँ पर भी है, ऐसे यहाँ पर भी देखना है कि कौन सा रखने पे क्रमिक पूरा कर देगा। हम्म, अगर पहला रखते हैं एल, एल अगर रखते हैं यहाँ पर एल और एन, फिर के, फिर एल, फिर एन। अब देखते हैं L M N, L M N B, L M N, L M N K है, नहीं बन पा रहा, पहला वाला नहीं बन पा रहा है, वो सही नहीं हो रहा है। पहला वाला हटा के दूसरा देखते हैं, सेकंड देखते हैं आप। <clears throat> सेकंड में के है, के रख दिया जाए तो K M, K M N L, K M N L हो गया। अब यहाँ पे अगर इसको काट दिया जाए तो एन के बाद फिर के रख दिया जाए, K M L, K M L हो गया, फिर N K M L, K M N L, N K M L, फिर M N K L, M N K L और फिर के एम एन एल। ये वाला आपका बढ़िया सीरीज बन रहा है। बी वाला जो विकल्प है ये आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। <clears throat> बी वाला जो विकल्प है वो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, इसमें आपको जो है ढूंढना क्या है, एम्बेडेड फिगर, छिपी हुई आकृति ढूंढना है जिसमें रोटेशन आपका अलाउड नहीं है, छिपी आकृति ढूंढना है। तो देखते हैं ये आकृति कहाँ पे हमारी जाके छिप रही है जो आपको दिया गया है। ये आकृति हमारी जो है कहाँ पे छिप रही है, हम्म, इस आकृति को मुझे लग रहा है कि हम जो है आपको छिपा देंगे, ऐसे ऐसे दिया हुआ, फिर ऐसे कर दिया है और फिर ऐसे कर देते हैं। बी वाले में ये आपकी जो आकृति है ये हमें छिप जाएगी, छिप जाएगी, ठीक है। हम्म, बी वाला ऑप्शन आपका सही है। बी वाले आकृति में इस आकृति को आप छिपा देंगे। क्लियर है? हाँ, इसको थोड़ा सा छोटा भी कर देते, मैंने ज़्यादा बड़ा कर दिया है, इसको थोड़ा सा छोटा कर देने आपको पूरा दिखाई पड़ेगा। इसको छिपाने के लिए जो इसका है वो उसको मैं थोड़ा छोटा करके दिखाऊंगा तो आपको ज़्यादा समझ, ऐसे अब ज़्यादा सही लग रहा है आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें आपको select the option in which number related the same number. क्या है इसके अंदर लॉजिक, वही लॉजिक हमको वहाँ बताना है, ठीक। यहाँ पे आपको जो लॉजिक दिया गया है, जैसे सात का क्यूब कर दिया जाए तो आपको मिलेगा तीन सौ तैंतालीस, ठीक। सात का स्क्वायर इंटू टू यानी उनचास गुणे दो कर दें तो हमें मिल जाएगा नाइन्टी एट।
इक्कीस में सात का क्या कर दें मल्टीप्लाई, सात त्रिक इक्कीस, सात त्रिक इक्कीस हो जाएगा, ठीक है। अब ऐसा ही हमको यहाँ पर चेक करना है कि किस वाले में ये बात बनेगी। दो सौ सत्रह, तो दो सत्रह तो किसी का क्यूब नहीं मिल रहा हमें। सत्रह अट्ठाईस, सत्रह अट्ठाईस, सत्रह अट्ठाईस भी किसी का क्यूब नहीं बन पा रहा है। बारह का क्यूब बन जाएगा, और बारह का क्यूब बनने के बाद बारह का स्क्वायर का एक सौ चौवालीस दूना एक सौ अट्ठासी, लेकिन बारह तीन छत्तीस नहीं बनेगा। और सी वाले में तेरह इकतीस ग्यारह का क्यूब बन जाएगा, ये वाला विकल्प हमें सही मिल जाएगा, ये वाला विकल्प। यहाँ पर देखो आप ग्यारह का क्यूब कर देंगे, हो जाएगा तेरह इकतीस, ग्यारह का क्यूब आपका हो जाएगा तेरह इकतीस, ठीक। उसके बाद क्या करेंगे, ग्यारह का स्क्वायर इंटू टू, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस दूना दो सौ बयालीस, ये भी सही है। ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह गुणे तीन बराबर तैंतीस, ग्यारह तिया तैंतीस, सी वाला विकल्प हमारा सही है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोड दिया है in certain code language, verbal को लिखा गया है, रीच को लिखा गया, how will brave be written. अब देखो इसमें वी आपका बाईस है, क्यू आपका सत्रह है, सत्रह पाँच बाईस, ई आपका पाँच है, एन आपका पंद्रह है, चौदह है, आर अट्ठारह, एम तेरह। कोई सर्टेन लॉजिक नहीं है, ये डायरेक्ट कोडिंग कर दी गई है। अगर आपने ऐसे देखा और क्वेश्चन को देखते समझ में आ गया तो मुझे जो लग रहा है ये क्वेश्चन डायरेक्ट कोडिंग करी गई है और इसमें सिंपल कोई लॉजिक नहीं लगाया है, सीधे जैसे ब्रेव लिखा हुआ है, ब्रेव लिखा हुआ है तो ब्रेव में जो बी का कोडिंग है चार नंबर पे, इधर से क्यू एन एम वाई चार नंबर पे, वाई उठा लीजिए आप, ब्रेव की कोडिंग वाई हो जाएगी। रीच आर, आर हमें कहाँ मिलेगा, आर बी से पहले मिलेगा, यानी एम मिल जाएगा, एम ले लीजिए आप। वाई एम, वाई एम है, सी वाला ऑप्शन उड़ा दीजिए, यही सही हो जाएगा, कुछ ज़्यादा देखना ही नहीं, सी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला question, the sequence of folding <clears throat> of piece paper and the manner in which folded paper has been cut shown in the following figure. Paper cutting folding का क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या आंसर होगा आपका।
ये पेपर यहाँ से फोल्ड हो रहा है, ठीक, उसके बाद यहाँ से फोल्ड हुआ है, फिर ये पंच लगाया गया, ये सर्कल आपको दिखाई पड़ रहा है और ये ऐसे दिखाई पड़ रहा है। अब देखिए खुलने पे ये चारों तरफ तो आएगा ही आएगा, चारों तरफ आएगा, अंदर की ओर नोक होगी, सी ऑप्शन कैंसिल हो जाएगा, डी ऑप्शन कैंसिल हो जाएगा, बी भी कैंसिल हो जाएगा, ए वाला करेक्ट हो जाएगा। देखिए तुरंत ही लग गया आंसर। ट्रायंगल की नोक सबकी अंदर की ओर होनी चाहिए, आपको मिल गया। अगला, four words have been given out of which three are alike in some manner while one is different, select the odd one word. चार शब्द दिए गए जिनमें से तीन के साथ समान है जबकि एक अलग है, बेजोड़ शब्द का चयन करें। ठीक, मतलब आप देख रहे हैं कॉपर, आयरन, सिल्वर सब धातु हैं, ब्रॉस जो है आपका अलग हो जाएगा, ये एलॉय है, बाकी कॉपर भी है, आयरन भी है, सिल्वर भी है, ये आपके शुद्ध मेटल है। ठीक, इसलिए आपका सी वाला जो विकल्प है वो अलग हो जाएगा। Next, all books are magazine, all books are magazine, some books are novel, some books are novel. पहला है सम मैगजीन आर बुक, पूरा बुक मैगजीन है, सम मैगजीन आर बुक हो जाएगा। नो मैगजीन एक बुक, ये तो गलती है, जब सारा बुक मैगजीन है तो नो तो नहीं हो सकता है। No novel is magazine, no novel is magazine, novel और मैगजीन में रिलेशन है, थर्ड भी हो जाएगा। सम नॉवेल्स आर बुक, ये आपका सही हो जाएगा। ठीक, अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन जो आपके सही हो रहे हैं, फर्स्ट एंड फोर्थ आपका करेक्ट ऑप्शन हो रहा है, बी वाला विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक, बी वाला विकल्प आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, ये आपको जो है मिसिंग करेक्टर का दिया गया है। Study the given pattern carefully and select the number that can replace the question mark. दिए गए पैटर्न का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें, उस संख्या का चयन करें जिसमें प्रश्न को स्थापित कर सकता है। बड़ा बढ़िया क्वेश्चन है। पंद्रह और चौदह का डिफरेंस लेंगे, कितना आएगा एक, दस में मल्टीप्लाई करेंगे नीचे दस आ जाएगा, समझ रहे आप। ऐसे इसको भी देख लीजिए, आठ और छः का डिफरेंस कितना आएगा, दो आएगा। ऊपर सात से मल्टीप्लाई करेंगे नीचे कितना आ जाएगा, चौदह आ जाएगा। ऐसे पच्चीस और बारह का डिफरेंस कितना आएगा, तेरह आएगा। ठीक है, तेरह में पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी फाइव आ जाएगा। सेम यहाँ पर भी करना, सात और तीन का डिफरेंस कितना आएगा, चार आएगा। चार से मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। क्लियर, इसलिए बी वाला जो विकल्प है वो यहाँ पे आपका सही विकल्प हो जाएगा।
यहाँ पे पूछा गया है सॉरी how many triangle, कितने त्रिभुज हैं आपके पास। ठीक, देखिए आप, ये हमारे सामने तीन, ठीक, उसके बाद ये बड़े तीन, यानी छः त्रिभुज यहाँ पे हो जाएंगे, छः यहाँ हो जाएंगे, छः छः बारह, बारह के बाद फिर ये आपको तीन दिखाई पड़ रहे हैं और ऐसे तीन आपको ये फिर दिखाई पड़ रहे हैं। तो छः छः बारह तीन अट्ठारह, छः छः बारह और ये तीन तीन छः, तो बारह छः अट्ठारह तो आपके पास यही हो गए। ठीक, अट्ठारह के बाद देखेंगे आप, एक त्रिभुज आपका ये बनेगा उन्नीस, एक त्रिभुज आपका ये बनेगा बीस। ठीक है, बीस के बाद आप देखेंगे तो यहाँ पर ये हो गए हमारे तीन, तीन छः और ये छः हो गया। छः के बाद हमने यहाँ से ले लिया तीन, छः तीन नौ, यहाँ से भी हमने ले लिया तीन, नौ तीन बारह, बारह के बाद six sorry six plus six plus six, छः तीन अट्ठारह। ठीक, अट्ठारह के बाद एक ये पूरा पूरा, हाँ ठीक है, अट्ठारह के बाद एक आपका उन्नीस हो जाएगा ये वाला, हाँ ये आपका उन्नीस हो जाएगा और ये आपका बीस हो जाएगा और इसके बाद ये वाला जो है आपका इक्कीस हो जाएगा, ये बाईस हो जाएगा। तो छः तीन अट्ठारह, चार और बन गए आपके, टोटल बाईस त्रिभुज आएंगे यहाँ पे, टोटल बाईस। Select the figure that can replace the question mark. यहाँ पे एक सीरीज चल रही है, उसको रिप्लेस करना है। क्या आएगा यहाँ पे आंसर? देखो ये आप दिख रहा होगा, थोड़ा सा सिंबल रोटेट हो रहा है, डॉलर यहाँ पे था, एक छोड़ के यहाँ पर है, फिर एक छोड़ के यहाँ पर है, इसका मतलब एक छोड़ के यहाँ पर आना चाहिए। और ये डॉलर आपका यहाँ डी वाला छोड़ करके डी वाला आपका हो जाए कैंसिल, डॉलर का प्लेस इन सब में सही है। ठीक, अब हम क्या करते हैं, इसके बाद हम जीरो देखते हैं। जीरो यहाँ है, जस्ट बगल में जीरो, जस्ट बगल में जीरो यहाँ चाहिए, तो जीरो सी वाले में बगल में नहीं है, बी और ए में दोनों में बगल में जीरो दिया गया। अब आती है परसेंटेज की बारी। परसेंटेज यहाँ है, एक गैप करके यहाँ पर है, एक गैप करके यहाँ पर है, इसका मतलब एक गैप करके यहाँ पे जाना चाहिए। ए वाला जो विकल्प है वो आपका करेक्ट विकल्प हो जाएगा। ठीक।
ए वाला विकल्प आपका सही हो जाएगा। Select the number that can replace the question mark in the following series. उस संख्या का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित कर सकती है। ठीक, आइए कैसे चल रहा लॉजिक। 11 में वन जोड़ दे कितना हो जाएगा, 12 हो जाएगा। 11 में प्लस वन कर दे 12 हो जाएगा। 12 में इंटू थ्री कर देते हैं तो कितना हो जाएगा, 36 हो जाएगा, 36 हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए 36 में क्या करते हैं, 36 में अगर 5 जोड़ दें तो हो जाएगा 41। पहले एक जोड़ा, 3 से मल्टीप्लाई, फिर 5 जोड़ा। अब किसकी बारी है, 7 की बारी है। 41 में 7 से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो सात एक कम सात, सात चौक अट्ठाईस, दो सौ सत्तासी आएगा। और दो सौ सत्तासी में अब हम क्या करें, पहले एक तीन पाँच सात नौ, नौ जोड़ेंगे, एक बार जोड़ रहे एक बार घटा रहे, नौ जोड़ देंगे तो टू नाइन्टी सिक्स आएगा। मतलब सीरीज हम सही चला रहे हैं। लेकिन यहाँ पे जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पर हमको क्या मिलना चाहिए, टू एट्टी सेवन। ठीक है, यहाँ पे हमको मिलना चाहिए टू एट्टी सेवन। बी आपका करेक्ट विकल्प है, टू एट्टी सेवन है आपका, बी वाला जो है आपका बिल्कुल करेक्ट विकल्प है। चलिए अगला प्रश्न, आपको यहाँ पे एक्सप्रेशन दिया गया है और इसको हमें ऑप्शन से देख के लगाना है कि कौन सा हमारा यहाँ पे सही बैठेगा। इसको सॉल्व करना पड़ेगा, बाकी कोई तरीका इसको है नहीं, है ना। अब देखिए आठ और सात को चेंज करने की बात करी जा रही है, तो आपको फोर प्लस सिक्स यहाँ पर सेवन जगह पे एट कर दीजिए, डिवाइड माइनस सत्ताईस और ये तीन हो जाएगा। फिर आपको इक्वल लगा करके यहाँ पे तो आपको ऐसे चेंज करना पड़ेगा, माइनस चार प्लस उनतालीस डिविजिबल तीन। अब इसको सॉल्व करेंगे आप, तो सॉल्व करने पे फोर प्लस सिक्स, आप चाहो तो इसको फोर्टी एट कर लो एक साथ, यहाँ पे तीन नौ सत्ताईस हो जाएगा, डिविजिबल दो बार कैसे लग गया, four plus six multiply seven, ये माइनस का साइन लगा हुआ, डिविजिबल का लग गया गलती से, ये माइनस हो जाएगा, तो अड़तालीस कर लीजिए आप और माइनस तीन नौ कर लीजिए, उधर आपका ये छप्पन हो जाएगा, माइनस चार और प्लस ये हो जाएगा तेरह। ठीक, अब देखिए आप अड़तालीस और चार बावन, और उधर आप देखेंगे बावन माइनस नौ बराबर छप्पन माइनस तेरह, तो छप्पन में अब जब करेंगे तो ये बराबर ही नहीं आएगा, क्योंकि छप्पन छः तीन नौ, पाँच एक छः उनहत्तर माइनस चार, तो ये वाला तो बन नहीं पाएगा, इसलिए पहला वाला ऑप्शन आप कैंसिल कर दीजिए, ठीक, इससे नहीं हो पाएगा। अब हम क्या करते हैं, दूसरे से करके देखते हैं। पहला ऑप्शन तो नहीं बना आपका, सिक्स और एट से करके देखते हैं। सिक्स और एट में चेंज करते हैं, फोर प्लस सिक्स की जगह पे एट कर दें और यहाँ पे सेवन कर लेते हैं, minus twenty seven divisible three equal equal यहाँ पे सेवन गुणे सिक्स कर दें, minus four plus thirty nine divisible का आपका थ्री हो जाएगा। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो चार आठ से छप्पन कर लें, माइनस में नौ आ जाएगा बराबर, वहाँ पे सात छंग बयालीस माइनस चार और प्लस तेरह, ठीक, छप्पन चार साठ, साठ और ये छप्पन चार साठ माइनस नौ, तो आपको मिलेगा फिफ्टी वन। इधर है बयालीस और तेरह, तो माइनस चार और प्लस तेरह इसमें नौ बनेगा, तो बयालीस नौ इक्यावन। ये वाला देखो आपका फिफ्टी वन फिफ्टी वन सही हो गया, बी वाला विकल्प हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, बी वाला यहाँ पे हमारा विकल्प राइट हो जाएगा। दिया है the following words are arranged as per the order in the English dictionary, which word will come in the fifth in the sequence. Fifth sequence में आपका क्या आएगा, देखिए अगर डिक्शनरी ऑर्डर में करते हैं तो आप डब्ल्यू ई से चलेंगे, डब्ल्यू ई और ये ए है और ये ए है, ये टी है और ये है वी, तो वन नंबर पे हमको ये लेना है यहाँ, ठीक। उसके बाद टू नंबर की बात करेंगे तो टू नंबर पे आपका ये आ जाएगा, ठीक। फिर उसके बाद हमको थ्री नंबर पे जाना है, तो अब इसमें देखिए ई आई है और इसमें डबल ई है, तो थ्री नंबर पे आपका डबल ई आएगा, ठीक है। फिर फोर नंबर पे जाना है, अब फोर नंबर पे वी डब्ल्यू ई आई है, ये जी है, तो जी पहले आएगा और ये पाँच नंबर पे आएगा, यानी कि बी वाला जो है आपका पाँचवें नंबर पर आएगा। इस तरीके से आपको 42 का डिस्कशन क्लियर हुआ है, समझ में आया है, है ना, कैसे हमें कहाँ पे कम समय में क्वेश्चन करना है, बहुत सारे क्वेश्चन ऑप्शन से देख के करने होते हैं, जरूरी है कि हम पूरा को उसको सॉल्व करें। चलिए फिर, thank you class.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.